Hey everyone, I hope कि आप सब लोग घर पर सेफ हैं। एंड आज हम पढ़ने जा रहे हैं development, जो कि तुम्हारे economics class 10 का chapter -1 है। एंड बेसिकली यार, जैसा कि तुमको पता है, ये एक One Shot video होने वाला है जिसमें NCERT के हर एक टॉपिक को कवर करके बनाया गया है। और साथ साथ इस चैप्टर के डिजिटलाइज notes और इन स्लाइड्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तुम लोग जाके उसे भी चेकआउट कर सकते हो। अब देखो यार, बेसिकली इस चैप्टर में हम इनकम, उस इनकम को निकालने के क्राइटेरियाज को देखेंगे। फिर हम देखेंगे कि गवर्नमेंट ने हमें क्या फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की है, कैसे हमारा ह्यूमन development हो रहा है, वो सब। इसके बाद अलग-अलग स्टेट्स को कंपेयर करने के अलग-अलग क्राइटेरियाज हम देख रहे होंगे। और इसके बाद हम देखेंगे कि पीपल का गोल क्या है, उन्हें किस बेसिस पे इनकम मिलता है या कंट्री का इनकम कैसे डिसाइड होता है, वो सब। और लास्ट में हम देखेंगे कि नेशनल और सस्टेनेबल development क्या होता है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। अब Actually Development होता क्या है वो समझो। Development is a vast term which includes economic development, good governance, reducing poverty, illiteracy etcetera. अब ध्यान से सुनो, सपोज करो कि तुम अभी इस चैप्टर का वीडियो देख रहे हो, बाद में जाके इसके तुम स्लाइड्स वगैरह देखोगे, notes वगैरह लर्न करोगे, तो तुम्हारा नॉलेज बढ़ रहा है, तो तुम्हारा development है। आज मैं अपना चैनल चला रहा हूँ, अगर हर दिन मेरे चैनल पे ठीक ठाक व्यूज़ और सब्सक्राइबर्स आएंगे तो वो मेरा development है। अगर तुम आगे जाके एक इकोनॉमिस्ट बन रहे हो और देश के लिए कुछ कर रहे हो तो वो तुम्हारा और देश दोनों का development है। तो development पैसे पे डिपेंड नहीं करता। अगर कोई किसी भी चीज़ को किसी भी वे में थोड़े सी भी सुधार लाता है या लाती है, मीन्स वहाँ development हो रहा है, ठीक। अब मान लो हमारे देश के पास पैसा बहुत है, बट हमारी सरकार उस पैसे का यूज़ करके हमारी कंट्री को अच्छा नहीं बना पा रही, तो वो इलिटरेसी कहलाएगा। क्यों भैया? क्योंकि पैसा है पर development नहीं। यहाँ पैसे का कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, वो इलिटरेट है। अब development भी एक बहुत वास्ट टर्म है जिसमें economic development होना चाहिए, एक अच्छा गवर्नमेंट और गवर्नेंस होना चाहिए और पॉवर्टी कम होनी चाहिए, ठीक। और इलिटरेसी मैंने ऑलरेडी तुम्हें बता दिया। अब इसका एक और डेफिनेशन है, उसको सुनो। It is the process of growing and coming better by which the quality of a nation और an individual are improved according to targeted goals and objectives. एक ऐसा प्रोसेस जिससे हमारी या किसी भी इंडिविजुअल और एक नेशन की लाइफ उनके टारगेटेड Goals और ऑब्जेक्टिव्स के हिसाब से ग्रो करती है और बेहतर बनती जाती है, उसे भी कहते हैं development. तो एग्जाम्स में कोई भी डेफिनेशन पूछेगा तो दोनों में से कोई भी लिख सकते हो, आपको मार्क्स उतना ही मिलेगा, but I suggest you to use second one. अब नेक्स्ट पॉइंट देखो, different people have different goal. इसका मतलब ये है कि हर एक बंदे का डेवलपमेंटल गोल अलग हो सकता है। सपोज तुम चाहते हो कि तुम रील्स बना के इंस्टा में वायरल हो जाओ और तुम्हारा development हो जाए, पर तुम्हारे पापा चाहते हैं कि उनकी कंपनी का प्रॉफिट हो और उनका development हो। तो हर एक बंदे का अपना डेवलपमेंटल गोल होता है। जैसे लैंडलेस लेबर और फार्मर्स, ऐसे लोग जिनके पास खुद का लैंड नहीं है, इनका डेवलपमेंटल गोल क्या है कि इन्हें ज़्यादा दिन की वर्किंग मिले, अच्छी वेजेस मिले, ताकि ये अपने फैमिली के नीड्स को फुलफिल कर सके। नेक्स्ट आते हैं रिच फार्मर्स। इनका डेवलपमेंटल गोल होता है कि इनके क्रॉप्स अच्छे बड़े प्राइसेस में बिक जाए और उनके फैमिली की इनकम और बढ़ जाए और ज़्यादा प्रॉफिट हो। नेक्स्ट आता है बिग बिजनेसमैन। बड़े लोग को बड़े फ़ायदे चाहिए और यही इनका डेवलपमेंटल गोल भी है, to earn more profit. Next आते हैं शहर में रहने वाला एक अमीर लड़का कि उसको एक अच्छे खासे कॉलेज में एडमिशन मिल जाए, वहीं उसका डेवलपमेंटल Goals है। और एक बात अब ध्यान से सुनना, दो पीपल के Goals कई बार कन्फ्लिक्ट्स क्रिएट कर सकते हैं। अब एक बात समझो, ये चीज़ तुम्हारे NCERT में दिया हुआ है, ध्यान से सुनना। सपोज तुम कोई इंडस्ट्रियलिस्ट हो और तुम्हें अपने फैक्ट्री के development में एक डैम बनाना है ताकि तुम्हें ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी मिल सके, पर इससे क्या होगा कि जो लोग वहाँ रह रहे हैं तो उनको वो जगह छोड़ के जाना पड़ेगा, तो उन बेचारों के लिए ये development नहीं है बट मुसीबत है। तो कई बार हमारे या दूसरे के development से हमें लॉस भी हो सकता है और कन्फ्लिक्ट्स भी क्रिएट हो सकते हैं। नेक्स्ट आता है इनकम एंड अदर Goals. इसमें देखो तो पहला पॉइंट है पीपल डिज़ायर रेगुलर वर्क, मतलब लोगों को रेगुलर बेसिस में काम करने को चाहिए, उस काम के बदले में अच्छे वेजेस चाहिए, यानी अच्छा पैसा चाहिए, और जो वो प्रोडक्ट सेल या बाय करते हैं उसके प्राइस बहुत डिसेंट होने चाहिए, ज़्यादा हाईली प्राइस नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है सबको इक्वल ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, मतलब सपोज तुम एक ऑफिस में काम करते हो, तुम्हारे बॉस ने वहाँ के सारे एम्प्लॉयज़ को काम कम दिया और तुमको बहुत सारा काम दे दिया, तो ये गलत है, सबको equal amount of work distribute होना चाहिए, ठीक। नेक्स्ट आता है रिस्पेक्ट ऑफ अदर, मीन्स अगर तुम उस ऑफिस में काम कर रहे हो तो वहाँ के बाकी लोग तुम्हारे जूनियर होने के बाद भी तुम्हें रिस्पेक्ट दे। अच्छा, इसके बाद आता है जॉब सिक्योरिटी, मतलब अगर तुम एक ऐसे जगह काम कर रहे हो जहाँ तुम्हें सैलरी तो अच्छी मिल रही है पर वो तुमसे पूरे दिन काम करवा रहा है, रात को भी काम दे रहा है, डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो ये गलत है, इसको तुम ना ही बोलो तो ठीक है। बट अगर वही तुम्हें डिसेंट सैलरी मिल रही है, प्रॉपर हॉलीडेज मिल रहा है, बोनस मिल रहा है, फिक्स वर्किंग आवर्स है, तो शायद वही तुम्हारे लिए बेस्ट है। नेक्स्ट आता है फ्रीडम। सपोज तुम ऑफिस गए, अर्जेंट तुम्हें घर का बुलावा आ गया, बट तुम्हारा बॉस तुम्हें जाने नहीं दे रहा, then it might create problem for you. But अगर तुम्हें फ्रीडम मिल जाए तो शायद वो तुम्हारे और तुम्हारे घर के पर्सपेक्टिव से सही हो। अब देखो, हमारे लाइफ की क्वालिटी दो चीज़ों में डिपेंड करता है, मनी और मटेरियलिस्टिक थिंग। देखो भाई, अगर मनी नहीं होगा तो तुम कोई भी मटेरियलिस्टिक थिंग खरीद नहीं पाओगे, बड़ी मेहनत से कुछ खाने को नसीब होता है। और अगर तुम्हारे पास मटेरियलिस्टिक थिंग्स नहीं रहेगी then it might create problem for you. क्योंकि देखो, अगर तुम्हारे पास फ़ोन नहीं है तो तुम ऑनलाइन क्लास नहीं कर पाओगे, अगर तुम्हारे पास पैसा नहीं है और सिर्फ फ़ोन है तो जब नेट ख़त्म हो जाए तो बिन रिचार्ज के शायद ये भी यूज़लेस हो जाएगा, ठीक। अब I hope कि आपको समझ आया हो।
अब देखो यार, जो जॉब सिक्योरिटी है ना, ये मस्ट होता है, चाहे कुछ भी हो जाए। और इस वजह से जो पीपल होते हैं वो अपने development के लिए मिक्स ऑफ Goals में डिपेंड करते हैं। नेक्स्ट आता है national development. Ability of the nation to improve the life of its citizens in field of agriculture, education, health, industries etcetera. इसका मतलब होता है किसी नेशन का डेवलप होना। अब ध्यान से सुनो, किसी नेशन की एबिलिटी कि वो अपने सिटीजन्स की लाइफ को एग्रीकल्चर के फील्ड में, एजुकेशन की फील्ड में, हेल्थ की फील्ड में और इंडस्ट्रीज़ के फील्ड में इम्प्रूव कर रहा है तो उसे National Development कहते हैं। नेक्स्ट आता है Country's Income. अब देखो, जो कि एक कंट्री की इनकम है वो उस पर्टिकुलर कंट्री के हर एक सिटीज़न की इनकम है। अब हम कंट्रीज़ को उनके इनकम के बेसिस पे क्लासीफाई करेंगे और इसको क्लासीफाई करने में वर्ल्ड बैंक का बहुत बड़ा हाथ है, जिसमें सबसे पहले आता है एवरेज इनकम और पर कैपिटा इनकम। अब देखो यार, जैसे आप एवरेज निकालते हो ना, वैसे ही आपका एवरेज इनकम और पर कैपिटा इनकम निकलता है। बस होता क्या है कि इसमें जो पूरे कंट्री की टोटल इनकम है उसको हम टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड कर देंगे तो एक बंदे की एवरेज इनकम निकल आएगी। अब देखो, मान लो ओवरऑल कंट्री की इनकम है चालीस लाख पचास हज़ार करोड़ और आपकी पॉपुलेशन है एक सौ पैंतीस करोड़, तो अगर हम डिवाइड करते हैं तो ऑन एन एवरेज आपकी पर कैपिटा इनकम थर्टी थाउजेंड आएगा। ठीक, समझे अब? अच्छा, अब एक कंट्री को इनकम के बेसिस में डेवलप कंट्री, जो कंट्री ऑलरेडी डेवलप हो गई है, अंडर डेवलप कंट्री जो अभी डेवलप होगी, या डेवलपिंग कंट्री जो डेवलप हो रही है, तो इस बेसिस में हमारे इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है। अब एक चीज़ समझो, कंट्रीज़ को डेवलप, अंडर डेवलपिंग और डेवलपिंग इसमें क्लासीफाई करने के लिए वर्ल्ड बैंक ये कहता है कि जिस कंट्री का पर कैपिटा इनकम 2017 के अकॉर्डिंग यूएस डॉलर्स 12,056 पर एनम या उससे ज़्यादा है तो वो कंट्री रिच कंट्री कहलाएगी। जिस कंट्री के पास 2017 के अकॉर्डिंग 955 यूएस डॉलर्स पर एनम या उससे कम है उसे लो इनकम कंट्रीज कहेंगे। और हमारी इंडिया लो इनकम कंट्री के अंदर आती है 2017 के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमारा इंडिया का पर कैपिटा इनकम 2017 में eighteen thousand eighteen hundred twenty U S dollars बस था। अब ये जो वर्ल्ड बैंक का क्राइटेरिया है इसके कुछ डिसएडवांटेजेस और कुछ एडवांटेजेस हैं। एडवांटेजेस में आता है पैसा, जिसकी वजह से कंट्रीज़ की प्रॉपर इनकम की हमें क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिलती है और इससे हम इजीली नेशनल इनकम और पर कैपिटा इनकम को कंपेयर कर सकते हैं। अब डिसएडवांटेजेस ये है कि ये सिर्फ एक एस्पेक्ट यानी इनकम को देख रहा है, जबकि हेल्थ, एजुकेशन और बहुत सी चीज़ें भी होती है और इसकी वजह से क्लियर वे में इनकम डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो पाता है। मतलब सुनो, जो कंट्री के 10% रिच पीपल हैं उनके पास 70% वेल्थ है और जो 90% लोग हैं उनके पास सिर्फ 30% वेल्थ है। मतलब रिच लोग और रिच होते जा रहे हैं और पुअर लोग और पुअर हो रहे हैं। इसके अलावा बहुत से और एस्पेक्ट्स भी होते हैं, जिसमें स्टार्टिंग में आता है infant mortality rate means IMR। अब देखो ये आईएमआर क्या कहता है। एक साल में हर हज़ार बच्चों में कितने ऐसे बच्चे हैं जिनकी डेथ एक साल से कम में हो गई, ऐसे कितने इन्फेंट्स जिनकी मॉर्टेलिटी यानी मरना एक साल से कम में ही हो गया, उसे हम कहते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। अब सपोज़ करो कि हज़ार में से दस इन्फेंट की डेथ हो गई एक साल से कम में, तो वो वन बाई हंड्रेड आएगा। मतलब हर सौ में से एक बच्चा ऐसा है जिसकी डेथ एक साल से पहले में हो रही है, ठीक। तो इस वे में हम उसे कैलकुलेट करते हैं, तो जितने कम की डेथ होगी उतना हमारी कंट्री के इकोनॉमी के लिए बेटर होगा। नेक्स्ट आता है ह्यूमन development इंडेक्स। अब इसमें देखो, इस रिपोर्ट में आपकी हर एक चीज़ को कवर कर दिया जाएगा, जिससे अपनी इकोनॉमी का एक बहुत बढ़िया रिपोर्ट रेडी होता है as compare to World Bank report. अब देखो यार, इसको UNDP, United Nation Development Programme, इन्होंने पब्लिश किया था, जिससे अपन कंट्रीज़ को उनके एजुकेशनल लेवल, हेल्थ स्टेटस और पर कैपिटा इनकम के बेसिस में कंट्रीज़ को कंपेयर करते हैं, और इससे हमें ये पता चल जाता है कि कैसे development ने ह्यूमंस की लाइफ को इम्प्रूव किया है। तो अब हम लाइफ एक्सपेक्टेंसी के बारे में देखते हैं, जिसका मतलब होता है ऑन एन एवरेज एक बंदा या बंदी कितने साल तक जीवित रह सकती है। तो जो एक पर्टिकुलर ह्यूमन मेल, उसकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी लेटेस्ट गूगल के अकॉर्डिंग अभी 68.2 शो कर रहा है। हो सकता है तुम्हारी बुक्स में कुछ डिफरेंट दिया हुआ हो, बट क्राइटेरिया यही रहेगा। और ऐसा नहीं है कि एवरेज इतना है तो इससे आगे नहीं जी सकता या इससे कम जी नहीं सकता, ये सब नेचुरल है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। नेक्स्ट आता है इंडियन फीमेल्स का, और उनका ऑन एन एवरेज है 70.7, जो कि ह्यूमन मेल्स के अकॉर्डिंग थोड़ा ज़्यादा है। एंड अगेन कोई लिमिट नहीं है जीवित रहने की, ठीक। देखो यार, ऐसा है अगर एक कंट्री मैक्सिमम पीपल ज़्यादा सर्वाइव कर रहे हैं देन ये इकोनॉमी के रिपोर्ट्स को बेटर बनाने में हेल्प करता है। नेक्स्ट आता है literacy rate. It measures the proportion of the literate population in the seven years and above age group. मतलब सात साल या उससे बड़े एज के ऐसे कितने लोग हैं जिनके पास स्टडी करने की क्षमता है, समझने की क्षमता है। ऐसा नहीं कि पढ़ना आता है पर पढ़ते नहीं तो लिटरेट नहीं है, मतलब पढ़ सकते हैं, कितना पढ़ते हैं नहीं पढ़ते हैं ये मैटर नहीं करता। अगर आता है देन डेफिनेटली वो लिटरेट कहलाएगा। एंड देन अगेन अगर हमारे यहाँ कंट्री में ज़्यादा एजुकेटेड पर्सनस, लिटरेट पीपल होंगे देन रिपोर्ट्स और इम्प्रूव होगा। नेक्स्ट आता है नेट अटेंडेंस रेशियो। मतलब मेरी लोकेलिटी में या मेरे स्टेट में कितने ऐसे बच्चे हैं जो चौदह पंद्रह साल की एज ग्रुप के हैं और वो स्कूल जाते हैं, पढ़ते हैं, तो उसको कहते हैं नेट अटेंडेंस रेशियो। अब देखो आपके कंट्री में जितने ज़्यादा लोग के पास नॉलेज होगा, प्रॉपर एजुकेशन होगी, तो इकोनॉमी की जो रिपोर्ट है ह्यूमन development इंडेक्स की वो इम्प्रूव हो रही होगी। नेक्स्ट आता है पॉवर्टी लाइन। अब इसका क्या कहना है कि हर एक बंदे का जो इनकम है वो वो मिनिमम लेवल में एस्टिमेटेड होना चाहिए ताकि उसके बेसिक नेसेसिटीज़ को वो पूरा कर सके। देखो सपोज़ करो कि तुम मस्त ऐसे अपने रूम में पंखे के नीचे बैठ के लेक्चर्स वगैरह देख रहे हो, आराम से पढ़ रहे हो, बट वहीं अगर तुम बात करते हो एक नॉर्मल पुअर लेबर के बच्चों की, तो उनकी फाइनेंशियल कंडीशन हो सकता है कि उतनी ठीक ना हो, जिसकी वजह से वो पेड़ वगैरह के नीचे गर्मी में बैठ के पढ़ रहे हैं या पढ़ने के बाद अपने फार्म में पूरा दिन काम करने जाते हैं।
तो उस केस में तुमको जितना खाना मिलेगा obviously as compare to rural people ज़्यादा ही मिलेगा, तो तुम्हारी नीड फुलफिल हो जाएगी और तुम्हारा पेट भी भर जाएगा। बट वहीं अगर उस रूरल एरिया के बच्चे को इतना काम करने के बाद भी अच्छे से खाना नहीं मिला, देन उसकी हेल्थ अफेक्ट होगी। तो ऑन एन एवरेज जो रूरल एरियाज़ के पीपल को पर डे कैलोरीज कंज्यूम करने को चाहिए रहता है पूरे दिन में उनकी जीविका चलाने के लिए, वो रहता है 2400, और हम लोगों के लिए वो कैलोरीज एवरेज रहता है 2100, बट माइट बी हम ज़्यादा ही कंज्यूम कर जाते हैं। ठीक, अब तुम्हारे NCERT में तीन स्टेट्स हरियाणा, केरला और बिहार को कंपेयर करते हुए 2015-16 का per capita income report, IMR report 2011 के हिसाब से लिटरेसी रेट और 2013-14 का नेट अटेंडेंस रेशियो रिपोर्ट दिखाया गया है। ठीक, अब सुनो, जब रिपोर्ट रेडी की जाती है तो ये पॉसिबल है कि हर एक स्टेट किसी ना किसी क्राइटेरिया में टॉप कर जाए और किसी ना किसी स्टेट में पीछे छूट जाए। इस टेबल में तुम देख सकते हो कि पर कैपिटा इनकम हरियाणा का सबसे ज़्यादा है one lakh sixty two thousand thirty four, second में आता है केरला one lakh forty thousand one ninety के साथ, और थर्ड में आता है बिहार जिसका इन तीनों में सबसे कम पर कैपिटा इनकम है thirty one thousand four hundred fifty four. अब अगर मैं आईएमआर की बात करूं तो सबसे बेस्ट आईएमआर है केरला का, जो कि है 10, मतलब यहाँ सबसे कम इन्फेंट्स की डेथ हुई है एक पर्टिकुलर साल में। इसमें केरला जिसका पीसीआई बेस्ट था वो सेकंड में आता है 33 के साथ, और बिहार इसमें भी पीछे है 38 के साथ। अब अगर मैं लिटरेसी रेट की बात करता हूँ तो अगेन केरला टॉप पे है 94% के साथ, सेकंड में आता है हरियाणा 82% के साथ, और अगेन बिहार इसमें भी नीचे चल रहा है 62% के साथ। और नेट अटेंडेंस रेशियो में भी 83% के साथ केरला टॉप पर है, सेकंड में हरियाणा 61% के साथ और बिहार 43% के साथ लास्ट। तो कंक्लूजन अगर मैं निकालूँ तो केरला का पर कैपिटा इनकम कम है, बट यहाँ का आईएमआर, लिटरेसी रेट और नेट अटेंडेंस रेशियो बेस्ट है, और हरियाणा का सिर्फ पर कैपिटा इनकम बेस्ट है, बाकी सब ठीक ठाक है, और बिहार का सब डाउन है। अब देखो एक चीज़ समझो, अगर हरियाणा का पर कैपिटा इनकम ज़्यादा है तो जो हरियाणा के पीपल है उनका एम्प्लॉयमेंट स्टेटस और अर्निंग स्कोप दोनों ज़्यादा है, मीन्स हमारे हरियाणवी अच्छी खासी कमाई कर रहे हैं। अब केरला का आईएमआर सबसे कम है और बिहार में सबसे ज़्यादा है, तो इसका मतलब बिहार की हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ बेकार है। और वहीं हरियाणा का भी पर कैपिटा इनकम अच्छा है बट आईएमआर बेकार है, तो इससे हमें पता चल जाता है ज़्यादा पर कैपिटा इनकम होने से हमें अच्छी हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ मिले ये ज़रूरी नहीं है। अब जब हमने इस कंपैरिजन को किया तो हमें ये पता चला कि सिर्फ per capita income best criteria नहीं है ये डिसाइड करने के लिए कि हमारा development अच्छा है कि नहीं, बल्कि बाकी basic facilities and quality of life भी बहुत मैटर करता है, एंड मस्टली इसको कंट्री के development रिपोर्ट्स को रेडी करने के लिए बनाया जाना चाहिए। हमने ये देखा कि हमारे हरियाणवी के पास पैसा ज़्यादा था, इनकम ज़्यादा थी, बट बेसिक फैसिलिटीज़ उनके पास कम थी। और एक बात हमेशा ध्यान में रखना, पैसे से आप वो सारे गुड्स एंड सर्विसेज को बाय नहीं कर सकते जिससे आपका जीवन सुधरता है, और ऐसे पब्लिक फैसिलिटीज़ की वजह से हो रहा होता है।
अब भैया ये पब्लिक फैसिलिटीज़ क्या है, तो सुनो, इसमें सबसे पहले आता है बॉडी मास इंडेक्स यानी बीएमआई। इससे हमें ये पता चलता है कि हम कितने ज़्यादा फिट है, कहीं हम अंडर नरिश तो नहीं है या ओवरवेट तो नहीं है या अंडरवेट तो नहीं है। ये सब अब इस बीएमआई को कैलकुलेट करने का एक बेसिक फार्मूला है, वेट अपॉन हाइट। जितना आपका ओवरऑल वेट है उसको आप अपनी हाइट के वैल्यू से डिवाइड कर दो कि बीएमआई वैल्यू आ जाती है। अब देखो, जितने लोग 18.5 बीएमआई के नीचे आते हैं वो अंडरवेट होते हैं, जिनका 18.5 और 24.9 के बीच में आता है वो नॉर्मल रहते हैं, और जिनका 25 के ऊपर रहता है वो ओवरवेट रहते हैं। अब देखो यार, अगर आपका वेट ज़्यादा है, हाइट नहीं, देन उस केस में आपका बीएमआई ज़्यादा होगा और वेट कम, और अगर आपका वेट कम है, हाइट ज़्यादा है, तो उस केस में आपका बीएमआई भी कम होगा। नेक्स्ट आता है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और पीडीएस। शायद ये आपने पहले भी पढ़ा होगा। अब देखो, पीडीएस एक ऐसा सिस्टम होता है जहाँ पे गवर्नमेंट अपने साइड से लोगों को राशन और उनके नेसेसिटी की चीज़ें डिस्ट्रीब्यूट करती है, जिससे उन्हें हेल्प करती है। तो बेसिकली इससे हमारा health and nutrition status improve होता है। ऐसे स्टेट्स जिनके यहाँ प्रॉपरली पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है, इट मीन्स वहाँ का न्यूट्रिशन स्टेटस अच्छा रहता है। नेक्स्ट आता है सस्टेनेबल development. इसको हमने अपने रिसोर्सेज एंड development वाले लेक्चर में भी पढ़ा था और अब हम इसे फिर से करने वाले हैं। बेसिकली जैसा कि तुम्हें पता होगा, कोई भी development हम बिना नेचर को हम पहुँचाए हुए करते हैं और हमारी नीड्स फुलफिल हो जाती है, ऐसे development को कहते हैं सस्टेनेबल development. अब कुछ तरीके जिससे हम सस्टेनेबल development को अपना बना सकते हैं उसे देख लो। तो इसमें सबसे पहला आता है कि हमें अपने नेचुरल रिसोर्सेज को साइंटिफिकली और प्रॉपरली यूज़ करना चाहिए। नेक्स्ट आता है पॉल्यूशन कम करो और एनवायरनमेंट को डिग्रेड करना बंद करो, और ह्यूमन एक्सप्लॉयटेशन से हमारे flora and fauna means aquatic life and land life जैसे एनिमल्स वगैरह को सेव करो। फिर आता है जो रिसोर्सेस हमारे पास है या जो अनलिमिटेड है, जो शायद कभी ख़त्म ना हो, उसका भी ओवर एक्सप्लॉयटेशन या ओवर यूज़ ना करके हमें उसे संभाल के रखना होगा, उसे संभाल के यूज़ करना होगा। Moral use of inexhaustible resources. At last जो लैंड कल्टिवेबल है, कल्टिवेशन पर्पस के लिए अच्छा है, उसकी फर्टिलिटी को हम मेंटेन करके रखें सालों साल तक के लिए, उसमें ओवर ग्रेजिंग वगैरह नहीं होना चाहिए। और इसी के साथ यार हमारा चैप्टर होता है समाप्त। आई होप कि आपको एक्सप्लेनेशन समझ आ गया होगा। Just a quick reminder, slides notes के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाके चेकआउट कर लेना। NCERT पढ़ना मत भूलना। वीडियो पसंद आई लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना। डाउट्स आए नीचे कमेंट कर देना, इंस्टा पे डीएम कर देना, फॉलो करना मत भूलना। At last thanks for watching, good bye.